Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I am going to teach you the next lecture uh, of GS that is centrally sponsored schemes. Centrally sponsored schemes का थर्ड लेक्चर है। जिसने पहले दो लेक्चर्स नहीं देखे हैं, सबसे पहले आप पहले दो लेक्चर्स देखो, क्योंकि हम ऑर्डर में ही चल रहे हैं। पहले आपको समझना है कॉन्सेप्ट्स को कि CENTRALLY SPONSORED SCHEMES क्या होती है, कौन कौन सी स्कीम CENTRALLY SPONSORED SCHEMES के साथ आती है। और दूसरा, उसके बाद मैंने दो इंपॉर्टेंट स्कीम्स आपको कल बताए, आज हम देखेंगे most important schemes CENTRALLY SPONSORED SCHEMES. I am presenting this lecture series through WS Academy, one of the best platform for quality education. अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को भी हिट करो सो that आपको रेगुलर अपडेट्स मिलेंगे। और इस लेक्चर को आप शेयर भी करो अपने फ्रेंड्स के साथ सो that वो भी इस लेक्चर का फ़ायदा उठा सकते हैं, उसको भी हेल्प हो जाएगी। ठीक है, मेन पर्पज़ इसका ये है कि ये सारे बहुत सारे स्टूडेंट्स तक पहुंचना चाहिए, हर एक का इसका फ़ायदा होना चाहिए। ठीक है, अगर आपको फुल कोर्स लेना है तो WS ACADEMY के ऐप आपको डाउनलोड करनी है, प्ले स्टोर में जाना है, वहाँ पर WS ACADEMY को सर्च करोगे, यहाँ पर वहाँ पर ये वाला लोगो आएगा, तो वहाँ पर इंस्टॉल करना है, तो आप फिर फुल कोर्स ले सकते हो। जो भी VLW हो, NT का कोर्स है या KAS का कोर्स, फुल कोर्स आप ले सकते हो। 1000 पे करना है तो आपको फिर सारे लेक्चर्स और आपको PDFs भी दिया जाएगा। ये हम कर रहे हैं CENTRALLY SPONSORED SCHEMES हम कर रहे हैं। तो आज का टॉपिक जो रहेगा हमारा वो रहेगा, कल मैंने आपको बताया था महात्मा गांधी नेशनल रूरल का एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट मैंने एक्सप्लेन किया था। की पॉइंट्स मैंने आपको सभी बताया था, इसमें किसका कितना शेयर है, कितने डेज तक है, वुमेन्स का कितना रोल है, कितने वुमेन्स को पार्टिसिपेट किया करना है। दो MCQs भी मैंने आपको बताए थे, डिटेल में बताया था मैंने आपको। उसके बाद स्वच्छ भारत मिशन का भी मैंने आपको बताया था। आज जो हम पढ़ने वाले कंपोनेंट्स बताए मैंने, आज हम पढ़ेंगे प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। याद रखना, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, ये एग्जाम में पूछा गया है और पूछा भी जाएगा, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है PMKSY, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना is a CENTRALLY SPONSORED SCHEME। ये कोर स्कीम है, लॉन्च इन 2015, इसको 2015 में लॉन्च किया गया है। सेंटर स्टेट will be, ठीक है, 75-25% सेंटर और स्टेट का फंडिंग ये जो शेयर रहेगा वो कितना रहेगा, सेंटर से 75 आ जाएगा और स्टेट से 25% आ जाएगा, ये याद रखना है। In case of north eastern region and hilly states it will be 9:10। ये स्कीम जो है अगर सेंट्रल ये, ये स्कीम जो है अगर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन्स में लागू किया जाता है और हिली स्टेट्स में, तो वहाँ पर सेंटर और स्टेट का कितना रहता है शेयर, आपको बोलना है 90:10। ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया है in case of north eastern और हिली स्टेट्स। बाकी सभी स्टेट्स के लिए कितना रहेगा, 70:75:25।
ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या है ये स्कीम, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Convergence of investment irrigation, investments in irrigation at the field level, मतलब इन्वेस्टमेंट करना है कहाँ पर, किस में करना है, इरिगेशन में करना है, फील्ड लेवल में। मतलब फील्ड लेवल मतलब जहाँ पर भी आपको इरिगेशन की ज़रूरत होती है उस जगह पर आप इन्वेस्ट करोगे और उस फील्ड में क्या करोगे, आप इन्वेस्टमेंट दिखाओगे। उसके बाद जो है to expand the cultivable area under assured irrigation, हर खेत को पानी, मतलब हमें क्या करना है, सपोज अगर हम खेती बाड़ी कर रहे थे इतने एरिया में, तो हमें क्या करना है, इस एरिया को एक्सपेंड करना है। मतलब हमें अभी तक पहले हम कल्टीवेशन एक चीज़ के कर रहे थे, अब हम कल्टीवेशन एरिया को हम बढ़ा रहे हैं, एक्सपेंड कर रहे हैं, और जो भी हम बढ़ा रहे हैं उसको हमें इसमें इरिगेशन भी देना ज़रूरी है, एश्योर करना है इरिगेशन को भी, इरिगेशन भी हमें प्रोवाइड करना है। ये नहीं कि हमने कल्टीवेबल लैंड को बढ़ा दिया, कल्टीवेबल एरिया तो बढ़ा दिया, लेकिन इरिगेशन है ही नहीं, क्या ये क्रॉप्स ग्रो करेंगे? डेफिनेटली क्रॉप्स ग्रो नहीं करेंगे। तो that means हमें यहाँ पर इरिगेशन भी एश्योर करना पड़ेगा, जिसको बोलते हैं हर खेत को आपको पानी देना पड़ेगा, ठीक है। मतलब जितना भी एरिया आप अंडर कल्टिवेशन आप लाओगे उस सभी एरिया को आपको पानी देना ज़रूरी है। उसके बाद तीसरा ऑब्जेक्टिव क्या है, to improve on farm water use efficiency, to reduce wastage of water. Wastage of water को आपको रिड्यूस करना है। फॉर एग्जांपल अगर ये फील्ड है, आपको फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूँ सपोज इसको हंड्रेड थाउजेंड लीटर्स ऑफ पानी चाहिए, थाउजेंड लीटर्स ऑफ पानी चाहिए इस एरिया को, लेकिन आप क्या बोलते हो सर इसका फिफ्टीन हंड्रेड लीटर्स हम पानी दे रहे हैं इस खेत को, ठीक है। जहां पर थाउजेंड लगना था वहां पर आप फिफ्टीन हंड्रेड दे रहे हो, मतलब फाइव हंड्रेड लीटर्स मैं बोल रहा हूँ पानी जो है वो वेस्ट हो गया। मतलब जो एफिशिएंसी है वाटर यूज एफिशिएंसी वो बहुत कम है। इस वाटर यूज एफिशिएंसी को हमें कम करना है, मतलब वेस्टेज हमें नहीं होने देना है। तो हम किस तरीके से करेंगे, हम बोलेंगे हम एक टेक्निक्स का यूज़ करेंगे जिसको बोलते हैं ड्रिप इरिगेशन हम करेंगे, हम नोजल्स का यूज़ करेंगे, हम क्या करेंगे स्प्रिंकलर का यूज़ करेंगे, स्प्रिंकलर इरिगेशन हम करेंगे, ठीक है। मतलब ये भी प्लांट जो भी होता है उसके रूट्स पे हम क्या करेंगे, डायरेक्ट जो हम क्या करेंगे वाटर को ड्रॉप करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो इसको बोला जाता है ड्रिप इरिगेशन कर सकते हैं, जिससे हम वाटर यूज़ एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हैं। वाटर यूज़ जो है जो है कम से कम पानी हम यूज़ करेंगे और हर खेत को वो पानी पहुंच जाएगा। तो इस तरीके से हम on farm water use efficiency को हमें बढ़ाना है और वेस्टेज को हमें वाटर को वेस्ट नहीं करना है, ज़्यादा पानी हमें यूज़ नहीं करना है खेत को, जितना चाहे उतना ही देना है, वेस्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये भी इसका एक ऑब्जेक्टिव रहा। Third, to enhance the adoption of precision irrigation and other water saving technologies, more crop per drop यहाँ पर बोला जाता है। मतलब आपको क्या करना है, एडॉप्शन करना है, एडॉप्ट करना है, प्रिसाइज इरिगेशन टेक्निक्स का यूज़ किया करना है, और जहाँ पर हम क्या कर सकते हैं और बाकी वाटर सेविंग टेक्नोलॉजी, जैसे मैंने आपको अभी भी बोला है, आप स्प्रिंकलर इरिगेशन कर सकते हो, आप ड्रिप इरिगेशन कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, एनहांस कर सकते हो इरिगेशन फैसिलिटीज़ को, मतलब मोर क्रॉप पर ड्रॉप, एक एक ड्रॉप से आपको मोर क्रॉप निकलेगा। मतलब आप क्या करोगे, रूट्स पे आप डायरेक्ट जहाँ पर भी पानी चाहिए वहाँ आप उसी लेवल पे आप क्या करोगे, पानी दे दोगे, ना कि आप पानी को वेस्ट करके यहाँ तक पहुँचाओगे, ठीक है। उसके बाद to enhance recharge of aquifers and introduce sustainable water conservation practices by exploring the feasibility of reusing treated municipal based water for peri-urban agriculture and attract greater private investment in precision irrigation system. देखो, to enhance recharge of aquifer, aquifer का मतलब होता है ये लैंड के अंदर एक ऐसी जगह होती है जहां पर क्या होता है, अंडरग्राउंड में क्या होता है, पानी स्टोर होता है, वो होते हैं एक्विफर्स। और उस एक्विफर्स को रिचार्ज करना मतलब वहां पर पानी रखना है ज़रूरी है, उसको पानी देना ज़रूरी है, उसको बोलते हैं रिचार्ज करना एक्विफर्स को। मतलब जो अंडरग्राउंड पानी होता है, कुछ ऐसी जगह होती है जहाँ पर पानी स्टोर रहता है, फिर हम क्या कुआं भी निकलता है ना, कुआं खोदते तो वहाँ से पानी निकलता है, तो उनको भी हमें क्या करना पड़ेगा, रिचार्ज करना पड़ेगा। रिचार्ज का मतलब क्या होता है, वहाँ पर पानी की फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, पानी की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए। Introduce sustainable water conservation practices, मतलब वाटर को कंजर्व करना, ऐसी प्रैक्टिसेस यूज़ करनी है जिससे हम सस्टेनेबल तरीके से हम वाटर को क्या कर सकते हैं, कंजर्व कर पाएंगे, ठीक है। और जो हमारे पास म्यूनिसिपल बेस्ड वाटर है, जो म्यूनिसिपलिटी से वाटर होता है, जो म्यूनिसिपल बेस्ड वाटर हमारे पास है, उस म्यूनिसिपल बेस्ड वाटर को हमें रीयूज़ करना है। रीयूज़ करना है मतलब वो गंदा पानी होगा लेकिन उसको हमें ट्रीट करना है, ठीक है। ट्रीटमेंट प्लांट्स हमारे पास होते हैं और उसके बाद उसी वाटर को हम यूज़ कर सकते हैं एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए, ठीक है। बात समझ में आ रही है। और ज़्यादा से ज़्यादा हमें इन्वेस्टमेंट करनी है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट करनी है related to irrigation system, so that हमारी इरिगेशन फैसिलिटी जो है वो अडॉप्ट हो जाए। मतलब शॉर्ट में आपको यही याद रखना है कि जो हमारे पास प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जो है ये रिलेटेड टू इरिगेशन फैसिलिटीज़ हैं, फील्ड्स को इरिगेट देना, वाटर को मैनेज करना, वाटर को ज़ाया नहीं होने देना। अब क्वेश्चन बनता है सर यहाँ पर आपने बोला पेरी अर्बन एग्रीकल्चर का मतलब क्या है, ये आपने यहाँ पर बताया पेरी अर्बन एग्रीकल्चर का मतलब क्या है, यही मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। पेरी अर्बन एग्रीकल्चर का मतलब है, peri urban agriculture refers to farm units close to towns. ये अगर एक टाउन है तो यहाँ पर इस टाउन के आसपास एक फार्म यूनिट है। Refers to farm units close to the town which operate intensive semi or fully commercial farm, जो कि ये एक ऐसा फार्म होता है जिसको आप कमर्शियल फार्म बोल सकते हो, फुली कमर्शियल या semi commercial farms to grow vegetables, जहां पर हम वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं, या बाकी हॉर्टिकल्चर फॉर एग्जाम्पल फ्रूट्स भी ग्रो कर सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल फिशरीज भी कर सकते हैं, फ्लावर भी हम ग्रो कर सकते हैं, रेज चिकन्स, यहाँ पर चिकन्स को रेज कर सकते हैं, and other livestock and produce milk eggs. तो ये होता है peri urban aggregation. Peri urban aggregation का मतलब अगर आपके पास टाउन है, टाउन के जो नियर बाय एरियाज हैं वहाँ पर आप ये एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर सकते हो, कमर्शियल फार्म्स ग्रो कर सकते हो, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ये सारा कुछ, मिल्क, एग, जो भी आपको करना होगा वो आप कर सकते हो। इसको बोलते हैं पेरी अर्बन एग्रीकल्चर, ठीक है, एग्रीकल्चर, ठीक है।
उसके बाद next objective to ensure comprehensive and holistic view of the entire water cycle. Water cycle जो होता है ना, जिसको आप बोलते हैं हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, ठीक है। पहले ये ओशन से पानी क्या होता है, इवापोरेट होता है, फिर वो ऊपर चला जाता है, फिर कंडेंसेशन होता है, फिर है फिर कंडेंसेशन होने के बाद क्या होता है, बारिश होती है, रेनफॉल होता है, तो पूरा साइकिल ये चल रहा था, चल रहा होता है। इसी को बोला गया है to ensure a comprehensive and holistic view of the entire water cycle and proper water budgeting is done for all sectors, namely households, agriculture and industries में क्या करना है, वाटर बजटिंग करनी होती है, ठीक है। वाटर बजटिंग का मतलब ये होता है कि वाटर कितना आता है और कितना जाता है। मतलब ये है कि यहाँ से वाटर इवापोरेट हो गया और फिर यहाँ पर वाटर जो होता है ये कितना जो होता है आपको रेशियो मिलता है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ इसमें बताया गया है किसमें, आपको बोलना है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना में। इंप्लीमेंट कौन करता है इस स्कीम को, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीधे बनता है, who implements the Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana. आपको बोलना है decentralised implementation through state irrigation plans and district irrigation plans. इसकी इंप्लीमेंटेशन जो होती है वो होती है स्टेट इरिगेशन प्लान्स के थ्रू, और जो डिस्ट्रिक्ट इरिगेशन प्लान्स हम बनाते हैं उनके थ्रू हम क्या करते हैं, उसको इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं, फ्रीक्वेंट आस्क्ड क्वेश्चन जिनको बोला जाता है। When was प्रधानमंत्री, ठीक है, P M K S Y जिसको बोला जाता है, लॉन्च्ड आपको बोला फिफ्टींथ जुलाई 2015 में। What is the motto of Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana, आपको बोला हर खेत को पानी, ठीक है, या हर खेत को पानी आप बोल सकते हो, वन, ठीक है, वन ड्रॉप पर क्रॉप, ठीक है, इस तरीके से आप बोल सकते हो, ठीक है, ये भी आप बोल सकते हो जैसे मैंने ऊपर आपको बोला है, ठीक है, ये वाला more crop per drop, sorry more crop per drop बोल सकते हो, ये भी इसका ऑब्जेक्टिव है। उसके बाद जो है which ministry will implement this scheme, ठीक है, इस इसको इस मिनिस्ट्री इसको कौन सी मिनिस्ट्री इंप्लीमेंट करेगी इस स्कीम को, आपको बोलना है ministry of agriculture, water resource and rural development. देखो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री, वाटर रिसोर्स और रूरल डेवलपमेंट, ये आपको याद रखना है। उसके बाद प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना जो है ये हमारी क्या है, नेक्स्ट स्कीम है जिसको हम करने वाले हैं। स्कीम्स को आराम से समझना है। आप बोलोगे सर स्कीम को ऊपर ऊपर पढ़ेंगे, याद करेंगे तो जाएंगे, वो ज़माना चला गया जब अब याद करके जाता है। आपको पूरा जहन में रखना है एक एक स्कीम को। प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, अर्बन एरिया की बात करें, यहाँ पर अर्बन की बात करें, launched in June 2015, intends to provide housing for all in urban areas by year 2022। ये ऑलमोस्ट पाँच छः एग्जाम से पूछा गया है 2015 से अभी तक। क्यों? क्योंकि इस साल सभी अर्बन एरियाज में हाउसिंग करनी थी। ये आपको क्वेश्चन पूछा गया था कि किस साल तक जो है, किस ईयर तक जो है हाउसिंग प्रोवाइड करनी है, हाउस बनाना है अर्बन एरियाज में, कंप्लीट करना है, आपको बना 2022 तक, ये आपको याद रखना है। इसलिए ये क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है और इस साल का भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है क्योंकि ये साल 2022 का साल है।
तो इसको लॉन्च किया गया twenty fifth June 2015, intends to provide housing for all in urban areas by year 2022। 2015 में लॉन्च किया गया और बोला गया सात साल के अंदर अंदर हमें जितने भी अर्बन एरियाज है, हर अर्बन एरिया में हमें क्या करना है, सबके लिए घर हमें बनवाना है, सबको घर प्रोवाइड किया जाएगा। आपको इस पर पता भी है गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव्स बहुत सारे लिए हैं, बैंक्स लोन भी देते हैं, हाउसिंग लोन्स, सो that हर एक जो है घर को हाउस मिलना चाहिए। Implemented by ministry of housing and urban affairs. इसको इंप्लीमेंट कौन कर रहा है, आपको बोलना ministry of housing and urban affairs. अब डिटेल आएगा इसके बारे में कि ये प्रधानमंत्री, सॉरी क्या बोलते हैं ये, आ, क्या बोलते हैं इसको, प्रधानमंत्री आवास योजना के फीचर्स हम देखेंगे, ठीक है। Address urban housing shortage among the urban poor including the slum dwellers by ensuring a pakka house to eligible urban poor. यहाँ पर जो भी अर्बन पुअर हैं, जो अर्बन एरियाज में जो पुअर लोग होते हैं, मतलब उनमें से स्लम डिवेलर्स भी आते हैं जो स्लम्स में रहते हैं, ठीक है, उनको इंश्योर किया गया कि आपको हंड्रेड परसेंट पक्का हाउस दिया जाएगा, अच्छा घर दिया जाएगा, ठीक है। The mission covers the entire urban area consisting of statutory towns. इस मिशन के अंदर किन किन एरियाज को कवर किया गया, आपको बोलना जो पूरा अर्बन एरिया जो है वो सारा कवर किया गया है। इन शॉर्ट में आपको याद रखना है। Notified planned area development authorities, special area development authorities, industrial development authorities और any such authority under state legislature which is interested with the function of urban planning and regulation. मतलब इन शॉर्ट में आपको यही याद रखना है, ये जो है इस मिशन के अंदर जितने भी, जितना भी अर्बन एरिया है पूरे अर्बन एरिया को कवर किया गया है, बस इतना आपको याद रखना है, इंटायर अर्बन एरिया को कवर किया गया है। उसके बाद all houses under Pradhan Mantri Awas Yojana urban याद रखना, यू का मतलब urban, have basic amenities like toilet, in houses को टॉयलेट फैसिलिटी दी जाएगी, वाटर सप्लाई पानी की पाइप लाइनिंग भी दी जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी भी होगा और किचन भी होगा इन हाउसेज के अंदर। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि जो प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन जो है उसमें क्या क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है, क्या क्या एम्यूनिटीज़ दी जाती है। आपको बोलना टॉयलेट फैसिलिटी भी, वाटर सप्लाई भी दिया जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी भी होगी, किचन भी होगी, जो बेसिक नेसेसिटीज जो है ना वो सभी चीज़ें इसमें प्रोवाइड किया जाएगा। I hope यहाँ तक आपको ये दो स्कीम्स जो है अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। उसके बाद The mission promotes women empowerment by providing the ownership of the house in the name of the female member or in a joint name. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वुमेन एम्पावरमेंट भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस स्कीम के जरिए से, प्रधानमंत्री आवास योजना। क्यों? क्योंकि जो घर बनाया जाएगा वो फीमेल के नाम पे होगा या जॉइंट के नाम पे होगा, मतलब हस्बैंड और वाइफ के दोनों के नाम पे होगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, यही कीवर्ड्स आप मिस करते हो। आप जनरली याद रखते हो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जो प्रधानमंत्री आवास योजना हाउसिंग फॉर ऑल है, काम खत्म हो गया। नहीं, स्टेटमेंट्स आपके पूछे जाएंगे। जो ये मिशन है ये प्रमोट करता है वुमेन एम्पावरमेंट को, यानी आपको बोलना डेफिनेटली ये वुमेन एम्पावरमेंट को प्रमोट करता है। कैसे? आपको ना जो ओनरशिप है ये वुमेन के नाम पे हाउस रखा गया जाता है, ठीक है, ये ठीक है, फीमेल फीमेल मेंबर के नाम पे या जॉइंट नाम दिया जाता है, हस्बैंड का भी और वाइफ का भी नाम दिया जाता है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है, ये वुमेन एम्पावर को भी प्रमोट करता है। इसके अलावा preference is also given to differently, ठीक है, डिफरेंटली एबल्ड पर्सन्स, जो डिफरेंटली एबल्ड पर्सन्स हैं उनको भी प्रेफरेंस दिया जाता है। सीनियर सिटीजन्स को भी प्रेफरेंस मिलते हैं, schedule caste, schedule tribes, OBCs, minority, single women, transgender and other weaker and vulnerable sections of the society. बाकी जितने भी सेक्शंस है सोसाइटी में सभी सेक्शंस को भी कवर किया जाता है प्रधानमंत्री आवास योजना में। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ट्रांसजेंडर को याद रखना कैटेगरी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रांसजेंडर्स को भी इंक्लूड किया गया इस स्कीम के तहत। I hope ये दो इंपॉर्टेंट स्कीम जो थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम्स, आपको दोनों के दोनों समझ में आ गए। मैंने आपको चार स्कीम्स दो दिन में बोला है। मैं स्लोली इसलिए चल रहा हूँ क्योंकि आपको चीज़ों को अच्छे तरीके से समझना है, एब्जॉर्ब करना है। अगर आप जल्दबाजी करोगे, बोलोगे एक ही दिन में सारी स्कीमें सीखेंगे, ऐसा कभी पॉसिबल नहीं होता है। अगर आप इनके शॉर्ट नोट्स बनाओगे और साथ साथ रिवाइज करोगे, आपको कभी कहीं पर भी इन स्कीम्स को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको पूरा याद यहीं पर हो जाएगा। और मैं आपको गारंटी देता हूँ, आप कोई भी एग्जाम दे दो जो मैं आपको पढ़ाता हूँ, आपके इनके ऊपर क्वेश्चंस निकलेंगे अगर इन टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इस तरीके से कवर करें। नेक्स्ट कल और चार पांच स्कीम्स को हम डिस्कस करेंगे। I hope ये आपको अच्छे से समझ आएगा। अगर आपको अच्छे से समझ आया तो चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक भी साथ करो और कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट मेंशन करोगे, ठीक है, तो आपको ये सेशन कैसा लगा तो ये आप लिखोगे कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for watching me.